आज हम सीखेंगे केंद्रीय प्रवृत्ति के एक मापक माध्य के बारे में। संख्याओं के समूह का प्रतिनिधित्व करने के लिए कई बार हमें एक उपयुक्त संख्या आवश्यक होती है जो प्रेक्षणों के समूह का प्रतिनिधित्व करे। ऐसी संख्या समूह की केंद्रीय प्रवृत्ति यानी सेंट्रल टेंडेंसी कहलाती है। विभिन्न प्रकार के आंकड़ों की व्याख्या करने के लिए हम विभिन्न प्रकार की केंद्रीय प्रवृत्तियों का प्रयोग करते हैं, जैसे माध्य यानी Mean, माध्यक यानी मीडियन, बहुलक यानी मोड। इस वीडियो में हम माध्य की चर्चा करेंगे। माध्य को साधारणतः हम औसत के नाम से जानते हैं। इसे ही हम अंकगणितीय माध्य यानी अरिथमेटिक Mean या समांतर माध्य भी कहते हैं। किसी समूह के प्रेक्षणों का माध्य वह संख्या होती है जो सभी प्रेक्षणों के योग को प्रेक्षणों की संख्या से भाग देकर प्राप्त होती है। जैसे दिए गए आंकड़ों का माध्य 22 है। माध्य को हम इस प्रकार दर्शाते हैं, जिसे हम पढ़ते हैं x दंड यानी x बार। यदि हमें इस प्रकार n प्रेक्षण दिए गए हो तो इन प्रेक्षणों का माध्य इस प्रकार लिखा जा सकता है। हमारी सुविधा के लिए हम प्रेक्षणों के योग को इस प्रकार दर्शा सकते हैं, जहां ग्रीक प्रतीक सिग्मा संकलन यानी समेशन को दर्शाता है। Xi एक चर यानी वेरिएबल है जिसमें i एक से n तक कोई भी प्राकृत संख्या का मान ले सकते हैं। इसे हम पढ़ते हैं xi का योग जब i एक से n तक विचरण करता है। यहाँ n प्रेक्षणों की कुल संख्या दर्शाता है। इसकी सहायता से अब हम माध्य को इस प्रकार दर्शा सकते हैं। इस सूत्र का प्रयोग हम यथाप्राप्त आंकड़ों का माध्य प्राप्त करने के लिए करते हैं। अब मान लीजिए प्रेक्षणों में x1 की बारंबारता f1, x2 की बारंबारता f2, x3 की बारंबारता f3, इसी प्रकार xn की बारंबारता fn है। तब हम सभी प्रेक्षणों का योग इस प्रकार एवं सभी प्रेक्षणों की संख्या इस प्रकार प्राप्त कर सकते हैं। ध्यान रहे, n सारणी में प्रविष्टियों की कुल संख्या बताता है। इस तरह से अब इन प्रेक्षणों का माध्य इस प्रकार लिखा जा सकता है। इस सूत्र की सहायता से हम दिए गए अवर्गीकृत बारंबारता बंटन यानी अनग्रुप्ड फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए माध्य ज्ञात कर सकते हैं। अब चलिए माध्य की कुछ विशेषताओं को समझें।
यहाँ कुछ बच्चों की ऊंचाई दी गई है। इनकी औसत ऊंचाई क्या है, यह समझने के लिए हमें सभी बच्चों की ऊंचाइयों का माध्य ज्ञात करना होगा। माध्य केंद्रीय प्रवृत्ति का एक मात्र मापक है जो आंकड़ों के कुल मान को ध्यान में लेता है। इसलिए यदि हमें कुल मान की छवि दर्शाने वाला मापक आवश्यक होगा तो उस स्थिति में माध्य एक उपयुक्त मापक होगा। इसी तरह यदि हमें दो बैट्समैन के प्रदर्शन की तुलना करनी होगी तो हमें उनके रनों का माध्य प्राप्त करके इनकी तुलना करना अधिक उपयोगी होगा। यहाँ कुछ प्रेक्षण दिए गए हैं, इनका माध्य 20 है। यदि हम प्रेक्षण 29 को बदलकर 7 लिखते हैं तो नए प्रेक्षण के साथ माध्य 18 प्राप्त होता है। इस तरह माध्य सभी प्रेक्षणों पर निर्भर करता है। यदि किसी प्रेक्षण में परिवर्तन होता है तो इसी के साथ माध्य में भी परिवर्तन होता है। मान लीजिए किसी वर्ष एक राज्य के तीन जिलों में वर्षा तीन सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर, नौ सेंटीमीटर हुई। इस वजह से उन जिलों को सूखे का सामना करना पड़ा और चौथे जिले में वर्षा 380 सेंटीमीटर हुई, जिसके कारण उस जिले को बाढ़ का सामना करना पड़ा। यदि हम चारों जिलों में वर्षा का औसत ज्ञात करें तो यह 100 सेंटीमीटर प्राप्त होता है। उसे देखकर क्या यह कहना सही होगा कि इन चारों जिलों में अच्छी बारिश हुई है? नहीं, ऐसा कहना गलत होगा। यहाँ चरम मान यानी एक्सट्रीम वैल्यू 380 सेंटीमीटर अन्य प्रेक्षणों की तुलना में अत्यधिक बड़ा है। माध्य पर इसका सबसे अधिक प्रभाव दिखाई देता है। इसी तरह माध्य पर चरम मानों का अत्यधिक प्रभाव पड़ता है। इसी तरह यहाँ प्रेक्षणों और उनके माध्य को देखकर यह भी कहा जा सकता है कि यदि प्रेक्षणों में चरम मान अत्यधिक बड़ा या अत्यधिक छोटा हो, तब माध्य प्रेक्षणों का उत्तम प्रतिनिधित्व नहीं करता। उन स्थितियों में जब चरम मान अत्यधिक बड़ा या छोटा हो, हमें माध्यक और बहुलक सहायता करते हैं, जिनके बारे में हम आने वाले वीडियोस में पढ़ेंगे। तो आज हमने सीखा केंद्रीय प्रवृत्ति के एक मापक माध्य के बारे में। अगले वीडियो में हम सीखेंगे केंद्रीय प्रवृत्ति के एक अन्य मापक माध्यक के बारे में। में, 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 में।